Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज का वीडियो में हम देखिए कवर करने वाले हैं weekly current affairs. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे फोर्थ से लेके आपके टेंथ नवंबर तक के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो पूरे वीक के यहाँ पे हम क्वेश्चंस को देखिए फ्रेंड्स कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो में शुरू से अंत तक पूरा बने रहेगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो आइए आज का ये जो इम्पोर्टेंट सेशन है इसे शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, Duma Boko has been elected the president of which country? Duma Boko को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? तो ये चुने गए हैं अभी बोत्सवाना कंट्री के प्रेसिडेंट। ठीक है, याद रखेंगे बोत्सवाना के प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? डुमा बोको। बोत्सवाना कंट्री जो है ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। देखिए कैपिटल यहाँ की है गेबरॉन एंड यहाँ पे करेंसी है pula. Next question, according to the latest Henley Passport Index 2024, India secured which rank? अभी रिसेंट जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आई है उसमें भारत ने कौन सी रैंक हासिल की है? इंडिया इस बार रहा है 83 पोजीशन पे। ठीक है, याद रखेंगे very important question. Henley passport index में देखिए जो फर्स्ट पोजीशन हासिल करी है अगेन करी है किसने? सिंगापुर कंट्री ने। फिर सेकंड प्लेस पे कुछ कंट्रीज़ हैं जैसे कि France, Germany, Italy, Japan, Spain, ये सभी कंट्री जो हैं वो कौन सी पोजीशन पे आई हैं? सेकंड। तो फर्स्ट याद रखिएगा सिंगापुर, और इंडिया की पोजीशन आपको याद रखनी है, इंडिया है 83 प्लेस पे। Next question, C V Raman was awarded the Nobel Prize in physics for discovering the, किस, अ, जो है खोज के लिए जो साइंटिस्ट सी वी रमन थे उनको फिजिक्स में मिला था नोबेल प्राइज़। तो इन्हें मिला था किसके लिए? रमन इफेक्ट के लिए। अभी रिसेंट इनकी बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई जो कि कब मनाई गई थी? याद रखिएगा सेवेंथ ऑफ नवंबर को। 7 नवंबर 1888 को, अ, Indian physicist C V Raman जो है इनका बर्थडे होता है। नोबेल प्राइज़ इन्हें कौन से ईयर में मिला था ये हमें याद रखना है 1930, 1930 में जो है इन्हें फिजिक्स में दिया गया था नोबेल प्राइज़, और एशिया की ये पहले पर्सन बने थे जिन्हें फिजिक्स कैटेगरी में नोबेल प्राइज़ मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, popular folk singer and Bihar Kokila Sharda Sinha passed away. So Sharda Sinha जो है इन्हें बिहार कोकिला के नाम से जाना जाता था। यहाँ पूछा कि कौन से ईयर में इन्हें पद्म भूषण अवार्ड दिया गया। सो पद्म भूषण अवार्ड इन्हें रिसीव हुआ था 2018 में। अभी देखिए रिसेंट एक फेमस फेस्टिवल गया है बिहार से जो कि है छठ पूजा। तो छठ पूजा के, अ, जो है फर्स्ट डे, जो पूजा का फर्स्ट डे होता है उसी दिन इनका निधन हो गया। इनको एक और इम्पॉर्टेंट अवार्ड मिला है जो कि है पद्मश्री, और ये मिला था इन्हें कौन सी ईयर में? 1991 में।
Next, who was recently elected as a third director general of the ISA यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस के तीसरे महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया? Right answer is Ashish Khanna. Ashish Khanna जो है इन्होंने रिप्लेस किया है किसे? अजय माथुर को। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की फॉर्मेशन हुई थी थर्टी नवंबर 2015 में एंड इसका हेडक्वार्टर है कहाँ? याद रखिएगा फ्रेंड्स, गुरुग्राम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the ninth India Indonesia joint exercise जो कि है गरुड़ शक्ति बीइंग कंडक्टेड? तो गरुड़ शक्ति जो एक्सरसाइज है देखिए ये किस किस कंट्री के बीच में हुई है? तो ये एक्सरसाइज हुई है इंडिया और इंडोनेशिया के बीच। एडिशन कौन सा हुआ? तो ये याद रखिएगा नाइन्थ एडिशन। कहाँ हुई? तो ये एक्सरसाइज हुई है जकार्ता में। तो ये जो एक्सरसाइज है ये 1 नवंबर से शुरू हो गई थी और कब तक चलेगी देखिए ट्वेल्थ ऑफ नवंबर तक। तो दोनों कंट्रीज़ की जो डिफेंस कोऑपरेशन है, दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो रक्षा सहयोग है उसको मजबूत बनाना इस एक्सरसाइज का मेन उद्देश्य है। Next question, the 352 governing body meeting of the International Labour Organization was held in which city? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की तीन सौ बावनवीं देखिए जो शासी निकाय की बैठक है किस शहर में आयोजित की गई है? तो फ्रेंड्स ये बैठक कहाँ पे हुई है? जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की फॉर्मेशन हुई eleventh of April 1919, headquarter है जेनेवा में एंड डायरेक्टर जनरल है Gilbert Houngbo. Next question, where is the fifteenth edition of the exercise Vajra Prahar schedule to take place, जो कि 2 नवंबर से लेके 22 नवंबर तक चलेगी। वज्र प्रहार एक्सरसाइज जो है ये एक्सरसाइज कहाँ पे शुरू हुई है? इदाहो यूएसए में। और इस बार इसका देखिए एडिशन कौन सा हुआ है? फिफ्टींथ। ये भी याद रखेंगे किस किस कंट्री के बीच में एक्सरसाइज शुरू हुई, इंडिया और यूएस के बीच में। ठीक है, तो वेन्यू, एडिशन एंड किस कंट्री के बीच में हो रही है, ये क्वेश्चंस याद रखिएगा एक्सरसाइज से। नेक्स्ट है, which state government recently launched Deepam 2.0 scheme? तो किस राज्य सरकार ने शुरू की है दीपम 2.0 योजना? फ्रेंड्स ये योजना शुरू की है किसने? आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने। ये जो स्कीम है इस स्कीम का उद्देश्य है फ्री गैस सिलेंडर्स प्रोवाइड करना। जो भी एलिजिबल फैमिलीज होंगी देखिए उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ यानी उनके जीवन स्तर में सुधार हो सके उसके लिए उनको फ्री में दिया जाएगा गैस सिलेंडर्स। सो ऑल्सो इसमें महिलाओं को भी देखिए फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाएगा ताकि उनके ऊपर जो फाइनेंशियल बर्डन है अपनी फैमिली का वो कम हो सके।
Next, what position did India rank in the first Global Nature Conservation Index 2024? So पहला ही एडिशन आया है देखिए वैश्विक प्रकृति संरक्षण सूचकांक का, और इसमें इंडिया को रैंक मिली है 176। इस इंडेक्स में नंबर 1 पोजीशन पे है लग्जमबर्ग कंट्री। इंडिया की रैंक है 176 एंड लास्ट रैंक किसकी है? किरीबाती। अगला क्वेश्चन है, India's first analogue space mission has been launched at which place? Bharat का पहला जो एनालॉग अंतरिक्ष मिशन है ये किस स्थान पर लॉन्च किया गया? इसे लॉन्च किया गया है कहाँ पे? लेह लद्दाख में। और ये भी याद रखेंगे इस मिशन को लॉन्च किया है किसने? इंडिया की स्पेस एजेंसी इसरो ने। इसरो का फुल नेम है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना हुई 15 अगस्त 1969 में। हेडक्वार्टर है बेंगलोर में एंड चेयरमैन है S Somanath. Next question, which zoological park has become India's first zoo to earn certification from the Indian Green Building Council? कौन सा देखिए जूलॉजिकल पार्क है जो भारतीय हरित भवन परिषद से प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला चिड़ियाघर बन गया है? तो ये पार्क कौन सा है? Durgesh Aranya zoological park, located कहाँ पे है ये? हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, who is the youngest rated FIDE chess player in the world recently? हाल ही में देखिए दुनिया का सबसे युवा रेटेड फिडे शतरंज खिलाड़ी कौन है? तो इस खिलाड़ी का नाम है अनीश सरकार। अनीश सरकार आप देख सकते हैं कितने यंगेस्ट प्लेयर हैं और ये सिर्फ और सिर्फ जो हैं फ्रेंड्स 3 इयर्स के हैं, बिलोंग करते हैं कोलकाता वेस्ट बंगाल से। तो सिर्फ और सिर्फ 3 साल में ही इन्होंने फिडे रेटिंग कितनी हासिल कर ली है? 1555। अगला question, which of the following awards has been discontinued by the sport ministry? अभी रिसेंट देखिए स्पोर्ट मिनिस्ट्री ने कौन सा पुरस्कार बंद कर दिया है? तो वो कौन सा है? ध्यानचंद लाइफ टाइम अवार्ड। और इस अवार्ड की जगह पे जो नया, अ, देखिए उसको रिप्लेस किया है ना, ये किया है अर्जुना अवार्ड लाइफ टाइम से। Next question, Vivek Debroy passed away recently, he was the famous person of which field? अभी रिसेंटली देखिए इनका नाम है विवेक देवरॉय, जिनका निधन हो गया। किस क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति थे? तो ये थे किस क्षेत्र से रिलेटेड? इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र। याद रखिएगा रिसेंटली, अ, इनके बारे में हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी याद रखना है कि जो विवेक देवरॉय थे ये प्राइम मिनिस्टर की जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल होती है ना, उसके ये चेयरमैन थे। यानी जो इकोनॉमिकली प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस करते हैं तो उस काउंसिल के चेयरमैन कौन थे? विवेक देवरॉय।
अगला क्वेश्चन, म-, अ, महादेव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि न्यूज़ में रही थी, कौन से स्टेट में ये लोकेटेड है? तो महादेव वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पे है? गोवा स्टेट में लोकेटेड। इसके बारे में जो हमें न्यूज़ याद रखनी है, अभी रिसेंटली यहाँ पे एक अडल्ट टाइग्रेस और उसके 3 कप्स जो बच्चे हैं टाइग्रेस के, वो यहाँ पर रिसेंटली स्पॉट किए गए, देखे गए पहली बार 2020 के बाद। गोवा स्टेट की बात करें तो कैपिटल है पणजी, सीएम है प्रमोद सावंत एंड गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई। अगला क्वेश्चन है, which state celebrates the Bali Padyami festival? कौन सा राज्य है जो बाली पद्यमी त्यौहार मनाता है? तो ये फेस्टिवल कर्नाटक स्टेट में मनाया जाता है। दीपावली का जो फोर्थ डे होता है ना, उस दिन मनाते हैं कर्नाटक में बाली पद्यमी फेस्टिवल। कर्नाटक स्टेट की कैपिटल है बेंगलुरु, सीएम है सिद्धारमैया, गवर्नर है थावर चंद गहलोत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Elevate 2024 scheme is design for early stage startups, ये किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है? तो एलिवेट योजना जो है इसे शुरू किया है कर्नाटक स्टेट ने। ये जो स्कीम शुरू की गई है ना, इसमें स्टार्टअप जो है ना उनको 50 लाख रुपए तक का ग्रांट जो है प्रोवाइड करा जा सकता है। ऑल्सो ये इंक्यूबेशन, मेंटरशिप, इंसेंटिव और जो भी, अ, वेंचर कैपिटल नेटवर्क्स के लिए जो भी एक्सेस होगा, जो भी उसके लिए पहुंच होगी, उन सभी को भी ये सपोर्ट करता है Elevate 2024 scheme. Who among the following recently took charge as a defence secretary? अभी रिसेंटली देखिए रक्षा सचिव का पदभार किसने संभाला है? तो डिफेंस सेक्रेटरी बनी है राजेश कुमार सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for which film is Angelina Jolie being recognised with the performer tribute at the thirty fourth Gotham awards? So thirty fourth Gotham awards में एंजेलिना जोली को किस फिल्म के लिए परफॉर्मर ट्रिब्यूट से सम्मानित किया गया? तो फिल्म का नाम क्या है? मारिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे कब सेलिब्रेट किया गया है? विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, तो ये मनाया गया है फ्रेंड्स कब? फिफ्थ ऑफ नवंबर को। इस दिन की देखिए स्थापना की थी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने, कब? ईयर याद रखेंगे 2015 में, ठीक है, world tsunami awareness day. Next question, who has been elected the president of the International Solar Alliance? देखिए इस 2 सालों के लिए ना जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है ना उसका प्रेसिडेंट एक कंट्री चुनी गई है, और कौन सी कंट्री चुनी गई है? इंडिया। तो इंडिया तो अध्यक्ष बनाई गई, और जो सह अध्यक्ष कंट्री बनी है वो भी याद रखेंगे, यानी इसकी सह अध्यक्ष कंट्री बनी है फ्रांस, 2024 से 2026 तक।
इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना हुई थी 30 नवंबर 2015 में। हेडक्वार्टर इसका गुरुग्राम में है और डायरेक्टर जनरल है Ashish Khanna. Next question, what is the name of the world first wooden satellite being tested by Japan? Japan द्वारा परीक्षण किए जा रहे विश्व के पहले लकड़ी के उपग्रह का नाम क्या है? ये सैटेलाइट वुडन से बना है और इसको नाम दिया है लिग्नोसेट। सो लिग्नोसेट ना एक कॉफ़ी मग जितना सैटेलाइट है जो बना है मंगोलिया वुड से। नासा और जाक्सा, जाक्सा है जापान की स्पेस एजेंसी, ये दोनों मिलकर जो है वर्ल्ड की पहली वुडन सैटेलाइट जिसे नाम दिया है लिग्नोसेट, इसे लॉन्च करने की प्लानिंग कर रही हैं। इसको लॉन्च करने से क्या होगा ना कि जो भी, अ, स्पेस फ्लाइट होती है ना वो और भी सस्टेनेबल बना सके, ये कोशिश कर रही हैं दोनों, नासा और जाक्सा। अगला question, which Indian language appeared on New York's ballot paper in the US presidential election? So US में अभी जो इलेक्शन हुए थे रिसेंट प्रेसिडेंट के, देखिए, सो न्यूयॉर्क के बैलेट पेपर पर कौन सी भारतीय भाषा दिखाई दी? Answer is Bengali. सो सिर्फ इंग्लिश ही नहीं बल्कि चार अदर लैंग्वेज जो हैं इस बार यूएस के जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस थे उनके बैलेट पेपर पर फीचर की गई। ये चार लैंग्वेज थी, चाइनीज़, स्पेनिश, कोरियन और बंगाली। सो इंडिया की जो एकमात्र लैंग्वेज उस पर फीचर हुई ना वो याद रखेंगे जो कि है बंगाली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस बार जो रिपब्लिक डे 2025 का सेलिब्रेशन होगा ना इंडिया का, तो उसमें चीफ गेस्ट के रूप में किसे इनवाइट किया गया है? तो इस बार के चीफ गेस्ट कौन होंगे? प्राबावो सुबियांतो। प्राबावो सुबियांतो कौन है? तो ये इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट हैं जो इस बार 2025 में रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर होंगे चीफ गेस्ट। अगला क्वेश्चन है, Nima Rinji Sherpa becoming the youngest climber to reach all 14 of the world's tallest mountain, जिनको एट थाउजेंडर्स कहा जाता है, he is from which country? So जितने भी ये 14 देखिए इन्होंने, अ, टॉलेस्ट माउंटेन्स की चढ़ाई करी है ना, वो सब 8000 मीटर से ज़्यादा की हैं और ये सबसे यंगेस्ट क्लाइंबर बनी। इनका नाम है नीमा रिंजी शेरपा और ये बिलोंग करती हैं नेपाल कंट्री से। अगला क्वेश्चन है, where was the first Asian Buddhist summit held? पहला जो एशियाई बौद्ध शिखर सम्मेलन है, ये सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया गया? तो ये हुआ था कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। इस सम्मेलन को ऑर्गेनाइज किया था ministry of culture and the international Buddhist conference ने। इसकी थीम देखिए क्या है, role of Buddha Dhamma in strengthening Asia.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ministry recently launched civil registration system mobile application? Mobile application का नाम है सी आर एस, नागरिक पंजीकरण प्रणाली मोबाइल एप्लीकेशन, और ये लॉन्च की है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। अब इस मोबाइल एप्लीकेशन का यूज़ क्या होगा देखो, तो इसमें देखिए जो बर्थ और डेथ रजिस्ट्रेशन होता है ना, वो बहुत ही हैसल फ्री, मतलब बहुत ईजिली पंजीकरण हो सकता है। सिर्फ एक बटन से ही बर्थ और डेथ की जो भी, अ, रजिस्ट्रेशन है उसके बारे में ईजिली बहुत हो सकता है। तो टाइम सेविंग है ये, इससे टाइम की काफ़ी ज़्यादा जो है वो बचत हो सकेगी। Who has become India's fifth highest wicket taker in test? So test cricket में भारत के पांचवें सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए? Right answer is Ravindra Jadeja. अगला क्वेश्चन है, Krisha Verma who was in the news recently related to which sport? So Krisha Verma किस खेल से संबंधित है? इनका संबंध किससे है? बॉक्सिंग से। कृषा वर्मा के बारे में न्यूज़ याद रखेंगे कि इन्होंने अभी अंडर 19 वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड। एंड ये जो वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुई अंडर 19 की, ये हुई थी कहाँ पे? कोलोराडो यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which player won men's republic title at the Brazzaville challenger 2024 tennis tournament? तो किस खिलाड़ी ने देखे ब्रेज़ाविले चैलेंजर 2024 टेनिस प्रतियोगिता में पुरुष रिपब्लिक का खिताब जीता है? पुरुष रिपब्लिक का खिताब जीता, तो ये टाइटल जीता है किसने फ्रेंड्स? करण सिंह ने। क्वेश्चन है अगला, Rohit Bal who passed away recently was known as a legendary figure in which field? अभी रिसेंटली देखिए रोहित बाल जो है इनका निधन हो गया, किस क्षेत्र में एक महान व्यक्ति के रूप में ये जाने जाते थे? तो ये इनका संबंध था फैशन डिज़ाइनिंग के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, which edition of the Vietnam India bilateral military exercise BINBEX, ये कहाँ पे शुरू हुई? तो ये एक्सरसाइज शुरू हुई है देखिए अम्बाला हरियाणा में। कौन सा एडिशन शुरू हुआ? तो विनबेक्स का शुरू हुआ इस बार फिफ्थ एडिशन। विनबेक्स जो एक्सरसाइज है इसका मेन उद्देश्य है इंडिया और वियतनाम की जो जॉइंट मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ हैं उनको बढ़ाना। नेक्स्ट है, who has inaugurated the Swavlamban 2024 exhibition at Bharat Mandapam? Bharat Mandapam में स्वावलंबन जो प्रदर्शनी हुई देखिए एग्जीबिशन हुआ, इस एग्जीबिशन का उद्घाटन किसने किया? Right answer is Dinesh Tripathi ने जो है इसका उद्घाटन किया है।
Next question, which statue has been unveiled by Home Minister Amit Shah in Census Bhavan? गृह मंत्री अमित शाह ने जनगणना भवन में किस प्रतिमा का अनावरण किया? तो किनकी प्रतिमा का अनावरण किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की बात करते हैं तो ये इंडिया के पहले डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे एंड पहले होम मिनिस्टर थे इंडिया के। इस बार देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जो बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई वो थी वन फोर्टी सेवेंथ। इनकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन एक इंपॉर्टेंट डे मनाया जाता है जो कि याद रखेंगे, जो कि है नेशनल यूनिटी डे, राष्ट्रीय एकता दिवस। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है इनके ऑनर में बनाई गई थी, जो कि है गुजरात में लोकेटेड। इसकी हाइट है 182 मीटर्स की और इसको डिज़ाइन किया था राम वी सुतार ने। नेक्स्ट है what is India's position in the list of leading countries in the global AI readiness index. तो देखिए अभी रिसेंटली जो वैश्विक एआई तत्परता सूचकांक आई है उसमें भारत का स्थान क्या है? तो इंडिया का इसमें स्थान है 72। टॉप 3 कंट्रीज़ में नंबर 1 कंट्री याद रखिएगा जो कि है सिंगापुर। लास्ट प्लेस मिला है साउथ सूडान को एंड इस इंडेक्स को रिलीज़ किया है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने। नेक्स्ट है compensation on human death due to wildlife attack has been increased by Madhya Pradesh government from 8 lakh rupees to dash. अभी देखिए मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, कभी आपने सुना होगा कि जैसे कोई वाइल्ड लाइफ या कोई भी अटैक कर देते थे और उसकी वजह से अगर किसी ह्यूमन की डेथ हो जाती है तो उनको कंपनसेशन के रूप में पहले मिलते थे 8 लाख रुपए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, लेकिन इस कंपनसेशन को बढ़ाकर कर दिया गया है 25 लाख रुपीस। अभी रिसेंट एक मध्य प्रदेश में घटना हुई है, देखिए उसी घटना के दौरान ऐसा डिसीज़न लिया गया। उसके बाद ये घटना हुई थी, एक एलिफेंट जो है उसके द्वारा दो यहाँ पे लोगों की डेथ हो गई थी, एलिफेंट ने दो लोगों को चलकर मार डाला था। तो उसके दिन की उस, उसके बाद ही जो है वो मध्य प्रदेश सरकार ने जो है ये फैसला किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कन्नड़ शॉर्ट फिल्म, फिल्म का टाइटल है sunflowers were the first ones to know has been nominated for. तो किस अवार्ड के लिए नॉमिनेट हुई है ये कन्नड़ शॉर्ट फिल्म? तो ये नॉमिनेट हुई है देखिए ऑस्कर्स के लिए। ऑस्कर में भी ये नॉमिनेट हुई है कौन सी कैटेगरी में? Live action short film category में। इस फिल्म को डायरेक्ट किया किसने? चिदानंद एस नाइक ने। Next question, which country won the title of S A F F women's championship 2024? S A F F महिला चैम्पियनशिप जो है इसका खिताब किस देश ने जीता? तो ये टाइटल जीता है बांग्लादेश ने। इसमें देखिए बांग्लादेश ने फाइनल में किसे हराया था? नेपाल को। फाइनल मैच जो था ये हुआ था दशरथ स्टेडियम जो कि लोकेटेड कहाँ पे है? काठमांडू में।
अगला क्वेश्चन है, India won how many medals at the under 19 world boxing championships? Bharat ने अभी देखिए अंडर 19 विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कितने पदक जीते? तो इंडिया ने जीते हैं टोटल 17 मेडल्स। अंडर 19 जो वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप थी ये कहाँ पे हुई? कोलोराडो यूएसए में। टोटल देखिए 17 मेडल्स जीते भारत ने, जिसमें 4 जीते गोल्ड, 8 जीते सिल्वर और ब्रॉन्ज कितने जीते हैं? 5। 4 देखिए जो गोल्ड मेडल जीते वो जीते कृषा वर्मा, पार्थवी ग्रेवाल, वंशिका गोस्वामी और हेमंत सांगवान ने। अगला क्वेश्चन है, India's Atanu Das has bagged which medal in the Swiss Open indoor archery? और ये चैंपियनशिप हुई थी देखिए लुसेन स्विट्जरलैंड में। तो भारत के अतनु दास जो हैं उन्होंने कौन सा पदक जीता है देखिए, तो उन्होंने जीता है इसमें ब्रॉन्ज मेडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे ये कब सेलिब्रेट किया गया है? सो फ्रेंड्स यहाँ बात करते हैं राष्ट्रीय कैंसर जो जागरूकता दिवस है देखिए ये कब सेलिब्रेट किया गया है? सेवेंथ ऑफ नवंबर को। इस दिन की बात करते हैं तो इस दिन का मेन पर्पस क्या है? कैंसर के जो अलग-अलग टाइप्स होते हैं उसके बारे में लोगों को अवेयर करना और किस तरह से जो मतलब ये जो डेडली, अ, जो डिसीज़ है देखो इसका जो, अ, कैसे अ, स्प्रेड होता है, तो लोगों को ना इसके बारे में जो है अवेयर करना इस दिन का जो है वो मेन उद्देश्य है। पहली बार जो है national cancer awareness day start हुआ था सितंबर 2014 में। अगला क्वेश्चन है, who has won forty seventh president of the US? अब यूएस में इलेक्शन हुई और यहाँ पे फोर्टी सेवेंथ राष्ट्रपति के रूप में जीत हासिल किसने की है? Donald Trump. Donald Trump जो है इन्होंने डिफीट किया किसे? कमला हैरिस को, और ये दूसरी बार है, इनका सेकेंड टर्म है, बने हैं ये यूएस के प्रेसिडेंट। अगला क्वेश्चन है, India and which country have signed an MOU on bilateral defence cooperation? Bharat और किस देश ने द्विपक्षीय रक्षा सहयोग पर समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये एमओयू इंडिया और अल्जीरिया कंट्री के बीच साइन हुआ है। अल्जीरिया कंट्री लोकेटेड है साउथ अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, कैपिटल है अल्जीरियस, करेंसी है Algerian dinar and prime minister है नादिर लारबोई। अगला क्वेश्चन है, which country recently hosted the ocean summit? तो रिसेंटली अभी किस देश ने महासागर शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? तो इस समिट को अभी रिसेंटली होस्ट किया है इंडिया ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which space agency is set to launch the European Union's Proba third solar observation mission. ये मिशन दिसंबर में लॉन्च किया जाएगा और कौन सी स्पेस एजेंसी से लॉन्च करने के लिए तैयार है? प्रोबा थर्ड सौर अवलोकन मिशन को लॉन्च करेगी इसरो। ये जो मिशन लॉन्च किया जाएगा किस लिए किया जाएगा देखिए, तो सन का जो फेंट कोरोना है, जो धुंधला कोरोना है, इसका अध्ययन करने के लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। ये थर्ड कोलैबोरेशन है इंडिया का किसके साथ में? यूरोपियन यूनियन के साथ में। इससे पहले दो मिशन इसके लॉन्च हो चुके हैं जो कि Proba first and Proba second है। अब दिसंबर में यूरोपियन यूनियन का Proba third solar observation mission launch करेगी इसरो स्पेस एजेंसी। अगला क्वेश्चन है, गोविंद सागर लेक जो कि हाल ही में न्यूज़ में रही, कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो गोविंद सागर झील ये आपकी लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने अभी रिसेंटली लॉन्च की यहाँ पे वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी, कहाँ पे? गोविंद सागर लेक में। तो इससे ही न्यूज़ में रही थी, याद रखेंगे लोकेशन इसकी Himachal Pradesh. Next question, State Bank of India has appointed whom as a chief general manager of its New Delhi circle. SBI ने अपने नई दिल्ली सर्कल का जो है मुख्य महाप्रबंधक किसे नियुक्त किया है? Right answer Debashish Mishra. State Bank of India की स्थापना हुई 1 जुलाई 1955 में, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है एंड चेयरमैन है चल्ला श्रीनिवासलू शेट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अ बुक जिसका title Friends India's closest strategic partners, authored by, किसने लिखी है ये बुक? फ्रेंड्स जो बुक है ये लिखी है प्रोफेसर श्रीराम चौलियानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world radiology day was celebrated on which day? विश्व रेडियोलॉजी दिवस तो ये सेलिब्रेट कब किया गया है? एट्थ ऑफ नवंबर को। एट्थ ऑफ नवंबर को इसलिए किया गया है ना, इस दिन देखिए एक, एक डिस्कवरी को ऑनर करने के लिए, और डिस्कवरी कौन सी है? एक्सरेज। एक्सरे की जो डिस्कवरी की थी विलियम कॉनराड रोंगटन ने की थी 1895 में। तो एक्सरे की खोज को सम्मानित करना इसका उद्देश्य है और इसकी 2024 की थीम है radiographers seeing the unseen. Next question है, what is the name of the Zimbabwe's recently launch satellite? Zimbabwe के द्वारा जो अभी सैटेलाइट लॉन्च की गई उसका नाम है जिमसेट 2। ये सैटेलाइट लॉन्च की गई है रशिया से और इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है जो, अ, जिम्बाब्वे के स्पेस प्रोग्राम है ना उसको और भी स्ट्रेंथन यानी उसको और भी मजबूत करने के लिए।
Next question, the twenty first edition of the India US military cooperation group meeting was conducted in which city? तो इंडिया यूएसए सैन्य सहयोग समूह की जो 21वीं बैठक है कहाँ आयोजित हुई? तो ये बैठक आयोजित की गई कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, NTPC and which company formed a joint venture to tap renewable energy? तो एनटीपीसी और किस कंपनी ने नवीकरणीय ऊर्जा का दोहन करने के लिए एक जॉइंट वेंचर का गठन किया? तो सेकंड कंपनी है ONGC। ONGC company का फुल नेम है oil and natural gas corporation limited. स्थापना हुई इसकी 14 अगस्त 1956 में, हेडक्वार्टर दिल्ली में है एंड चेयरमैन है अरुण कुमार सिंह। अगला क्वेश्चन है, which ministry launched the tulip digital platform? किस मंत्रालय ने ट्यूलिप डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है ministry of social justice and empowerment ने। अब देखिए, ये जो ट्यूलिप डिजिटल प्लेटफॉर्म है ना, इसका फुल नेम याद रखिएगा, traditional artisans upliftment livelihood programme. ये जो, अ, डिजिटल प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है ना, ये शुरू किया गया जो भी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी से जो आर्टिशन आते हैं, जैसे schedule caste, other backward class, sanitation workers, जो डिसेबल पर्सन हैं, तो उन सभी आर्टिशंस को उनको सपोर्ट करने के लिए शुरू किया गया है tulip digital platform. Next question है, the PM Vidya Lakshmi scheme was introduced to provide support for. तो किन्हें सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना शुरू की गई? ये योजना शुरू की गई है हायर एजुकेशन में फाइनेंशियली मदद करने के लिए, फाइनेंशियली असिस्टेंस देने के लिए। Next question, which railway station in Bihar is set to be renamed after Ajgaibinath Dham? Bihar का कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसका नाम बदलकर अजगैबीनाथ धाम रखने की योजना है? तो रेलवे स्टेशन का नाम है सुल्तानगंज, जिसका बदल के रखा जाएगा Ajgaibinath Dham. Next question, recently which state cabinet has approved a proposal to raise the reservation for women in state government jobs from 33% to 35%? So देखिए, नवंबर 2024 में किस राज्य कैबिनेट ने राज्य सरकार की नौकरियों में महिलाओं के लिए आरक्षण को 33% से बढ़ाकर 35% करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी दी है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने। ये जो डिसीज़न लिया है ना, ये एक कैबिनेट मीटिंग हुई थी जिसको लेड किया था मध्य प्रदेश के सीएम मोहन यादव ने। तो जो भी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के जो एग्ज़ाम होते हैं, जो एम्प्लॉय सिलेक्शन बोर्ड कंडक्ट करते हैं, जो भी स्टेट के एग्ज़ाम, उनमें वुमेंस जो कोटा है ना, उसको 35% कर दिया है।
अगला question, which state in India launched its first comprehensive caste census since 1931? Bharat में किस राज्य ने 1931 के बाद पहली व्यापक जाति जनगणना शुरू की? तो ये स्टार्ट की है तेलंगाना स्टेट ने। ये जो सर्वे किया है ना, इसमें कॉम्प्रिहेंसिव डेटा इकट्ठा किया गया है जो कि social, economic, political, caste, educational status, तो सभी घरों के ये जो पूरा डेटा है हर एक देखिए एरिया को लिया गया है इसमें। और इसको, अ, जो ये कास्ट सेंसस है इसे कंडक्ट किया था स्टेट प्लानिंग डिपार्टमेंट ने। Next, which bank has unveiled an online re-KYC service to simplify the KYC update process for its customer? किस बैंक ने अपने कस्टमर के लिए केवाईसी जो, अ, अपडेट प्रोसेस है उसको सरल बनाने के लिए ऑनलाइन री केवाईसी जो सर्विस है इसको अनवील किया है? ऐसा किया है इंडियन ओवरसीज़ बैंक ने। इंडियन ओवरसीज़ बैंक जो है इसकी देखिए स्थापना हुई टेंथ ऑफ फरवरी 1937 में, हेडक्वार्टर चेन्नई में है और एम डी सी ओ है Ajay Kumar Srivastava. Next question, who has won the World Boxing Federation's Super Featherweight World Title 2024? विश्व मुक्केबाजी महासंघ का सुपर फेदरवेट विश्व खिताब किसने जीता? तो ये जीता है मनदीप जांगड़ा ने। जो World Boxing Federation Super Featherweight World Title match है तो ये हुआ कहाँ पे था? देखिए केमन आइलैंड में। ऑल्सो देखिए जो मनदीप जांगड़ा है ना, उन्होंने उनको 2015 में गवर्नमेंट ने अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल लीगल सर्विसेज डे कब सेलिब्रेट किया गया? राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस, तो ये सेलिब्रेट किया गया है नाइन्थ November को। नाइन्थ November को किया जाता है। देखिए इस दिन लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ एक्ट 1987 की शुरुआत हुई थी, तो उसकी शुरुआत को चिन्हित करने के लिए ये मनाया जाता है। ये एक्ट लागू हुआ था 1995 में। सुप्रीम कोर्ट ने जो है स्टेबलाइज किया लीगल सर्विस डे कौन से, कब, कौन से ईयर में? 1995 में। अगला क्वेश्चन है, which country has introduced a new scheme called trust tour operator scheme to boost tourism from India and China? किस देश ने भारत और चाइना से पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ट्रस्टेड टूर ऑपरेटर स्कीम नामक एक योजना शुरू की? तो ये योजना शुरू की है साउथ अफ्रीका ने। ये जो इनिशिएटिव शुरू हुआ है ना, इसका उद्देश्य क्या है कि साउथ अफ्रीका में जो टूरिस्ट आते हैं ना, पर्यटकों की संख्या, उसकी वृद्धि के माध्यम से यहाँ पे जॉब क्रिएशन, रोज़गार सृजन को बढ़ाना इसका उद्देश्य है।
अगला क्वेश्चन है, which country has proposed a ban on social media for people under the age of 16? किस देश ने 16 वर्ष से कम आयु के लोगों के लिए सोशल मीडिया पर प्रतिबंध लगाने का प्रस्ताव दिया है? ये प्रस्ताव किसने दिया है? ऑस्ट्रेलिया कंट्री ने। ऑस्ट्रेलिया कंट्री ने ऐसा इसलिए किया है ना, जैसे सोशल मीडिया की वजह से बच्चों के ऊपर जो हार्मफुल इफेक्ट हो रहे हैं, बच्चों को जो नुकसान होता है उससे बच्चों को उस नुकसान को कम करना इसका उद्देश्य है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो कैपिटल है कैनबरा और यहाँ पे करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। नेक्स्ट है, which edition of Indian military heritage festival began in New Delhi? भारतीय सैन्य विरासत महोत्सव का कौन सा संस्करण नई दिल्ली में शुरू हुआ? Right answer is second edition. ठीक है, और ये जो इंडियन मिलिट्री हेरिटेज फेस्टिवल है, इस फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया chief of defence staff general Anil Chauhan ने। दो दिन ये फेस्टिवल चला था जिसमें सभी ग्लोबल इंडियन थिंक टैंक्स और पब्लिक प्राइवेट जो अंडरटेकिंग्स हैं, एकेडमिशियंस हो गए, रिसर्च स्कॉलर्स हो गए, ये सारे एक जगह इंगेज हुए और इंडिया की जो मिलिट्री हिस्ट्री है, जो मिलिट्री हेरिटेज है, यानी जो मिलिट्री विरासत है, उसके ऊपर यहाँ पे डिस्कस किया गया। Next question, who won third Rohini Nayar prize 2024? तीसरा रोहिणी नैयर पुरस्कार किसने जीता? तो ये प्राइज जीता है अनिल प्रधान ने। नेक्स्ट है, what is the name of the indigenously design and manufactured machine pistol that was recently inducted into the Indian Army? स्वदेशी रूप से डिज़ाइन और निर्मित मशीन पिस्तौल का नाम क्या है जिसे अभी भारतीय सेना में शामिल किया गया है? तो इस पिस्टल का नाम रखा है अस्मी। इस पिस्टल को मैन्युफैक्चर किया गया Hyderabad based Lokesh machine limited में। नेक्स्ट है, in November 2024 which of the following two state formed a joint corridor management committee? किन दो राज्यों ने संयुक्त गलियारा प्रबंधन समिति का गठन किया? तो ये गठन किया है राजस्थान और मध्य प्रदेश ने। इस कमेटी को गठन करने का पर्पस क्या है? देखिए, दोनों राज्यों में चीता के संरक्षण के लिए, उनके कंजर्वेशन के लिए काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttarakhand became the twenty seventh state of India after separating from which state? Uttarakhand जो है किस राज्य से अलग होकर भारत का 27वां राज्य बना? तो उत्तराखंड अलग हुआ था उत्तर प्रदेश से। उत्तराखंड की देखिए फॉर्मेशन हुई थी नाइन्थ नवंबर 2000 को। उत्तराखंड को कहा जाता है देवभूमि या फिर लैंड ऑफ गॉड्स। कैपिटल यहाँ की है देहरादून और गैरसैंण। गवर्नर है गुरमीत सिंह, चीफ मिनिस्टर है Pushkar Singh Dhami. Legislative assembly seats हैं 70, राज्यसभा सीट्स हैं 3 एंड लोकसभा की हैं 5।
Next question, which bank has launched e bank guarantee facility? किस बैंक ने ई बैंक गारंटी सुविधा शुरू की? तो ये सुविधा शुरू की है पंजाब एंड सिंध बैंक ने। पंजाब एंड सिंध बैंक की स्थापना हुई 24 जून 1908 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। एम डी सी ओ कौन है? स्वरूप कुमार साहा। अगला क्वेश्चन है, Visa has appointed whom as a country manager for India? तो वीज़ा ने भारत के लिए कंट्री मैनेजर के रूप में किसे नियुक्त किया है? आंसर इज ऋषि छाबड़ा को। तो फ्रेंड्स, आज के हमारे weekly current affairs के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब एक छोटा सा आपका टेस्ट ले लेते हैं। तो टेस्ट का हमारा पहला क्वेश्चन है, where was the first Asian Buddhist summit held? पहला देखिए जो एशियाई बौद्ध शिखर सम्मेलन हुआ है कहाँ आयोजित किया गया है? सेकंड क्वेश्चन है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अभी तीसरे डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे चुना गया? तो ये आपके दो क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर जो हैं आप लोग फ्रेंड्स मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसी के साथ आज का ये सेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप हमारी कोई भी ई बुक परचेज़ करना चाहती हैं तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं जो कि है W W dot Ravi books P D F dot com. Website open करके आपको हमारी सभी इंपॉर्टेंट ई बुक्स मिल जाएंगी। इन बुक्स में आपको देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने सभी क्वेश्चंस दिए हैं आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। इसके अलावा फ्रेंड्स आप लोग एक और चीज़ याद रखेंगे, हमारी एप्लीकेशन है जिसका नाम है रवि स्टडी एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज़ मिल जाएगी, डेली current affairs जो हम कवर कराते हैं उसके आपको यहाँ पे टेस्ट मिल जाएंगे, पीडीएफ फाइल्स आपको मिल जाएंगी, जीएस के नोट्स मिल जाएंगे। तो ये सभी चीज़ें आपको हमारी एप्लीकेशन पे अवेलेबल मिल जाएंगी। सो फ्रेंड्स, आज का weekly current affairs का यहाँ पे इंपॉर्टेंट सेशन पूरा हो गया है। आज का सेशन अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा एंड प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन देखिए हम आपके लिए आगे और भी लेके आते रहेंगे। Thank you so much for watching this video.